न्यू दुर्गा ज्वेलर सिर्सा खारिया वाले प्रभुजी सोनी वा पीली मंदोरी वाले सज्जन सोनी का भारत सरकार द्वारा मानेत अप्राप्त मशूर हॉल मार्क ज्वेली शोरूम न्यू दुर्गा ज्वेलेस पर शुराम चौक सिर्सा अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9-8-1-3-9-3-2-0-1 या 9-4-6-6-6-9-7-2-1-7 पचेतर सांग में धिली में रहलादों में पहली ऐसी सर्कार है जिसने खेती पर देक्स लगा दिया आपकी खाट पर 5% GST आपके ट्रेक्टर पर 12% GST आपकी कील नाशर दवाई पर 18% GST और ट्रेक्टर का टायर हाउड लेने जाओ तो फिर भी उस पर 18% GST ये पहली सर्कार है जिसमें 700 किसान एक सान तक बिली के दर्वाजे पर हर्याना के बॉर्डर पर बैटे एक लाइड ओ किसानों में से 700 किसान शहीद होगें समय परद दिली के शाषग तो हर्याना के कुक्क्यमंत्र को यह फुच्थत नहीं मिनी के जाकर उन किसानों मजदूरों करीबों के अंसे पहुश पारे 700 किसान शहीद हुए साथ को किसानों ने इस देश के खिसानों से 여기 क्यान के लिए अपनी जिद्टगी में नियुक कर वरयान और दिली किसान शिका नहीं जाए और जो बाद़ लियान था वर्याल के खिसान से नर्यदर मुनी इने मनाफ्रा लाल भत्तर जीने शेंट चुड़ा लाए कि न्यूंतं समर्तं मुल्य की गैरंटी देगे आज तक दो साल बीट के वो गैरंटी नहीं देगे एक बार फिर खिसान के साथ बुखा हो संसक के पटल पर शेयर्चा जी ने पहले वो उसके बाद मैंने इस सवाब पुचा लरेंगर मौदी जी आज हरियन और देश के खिसान का कर्जा कम माद करोगे तो जवाब आभी मंदी का कि खिसान और अज़्दूर का गरीब रभीदास्या और बाल्मीटी का बैकवर्ड का कर्जा माद करने के लिए भारत सरकार के पास कोई पैसा नहीं से भारत की सरकार और अर्यारा की सरकार के पास पैसा क्यों है क्या इसी सरकार को एक पिपी सब्ता में बढ़े रहने का अधिकार है इसलिए यह जादका ज्याय की हुपकार के साथ के लिए लेकर आई हाई हरिगाना का माजवान हर्जारों की संख्या में मेरे छोटे भाईयों मैं आउसे पूछता हूँ च्या हर्याना के बेपे और बेपी लाइख नहीं हमारे बच्चों में सिक्षा नहीं हमारे बच्चे काबिल हैं सिक्षिक हैं बुड़ी हैं प्रण उनके लिए बीजेपी और जेजेपी की सरकार में बोज़गार भर रूटी नहीं हमारे आप अरोज वीडियो देखते होंगे अर्याना के बच्चे अब ये कहते हैं इसराइल जाकर मर जाएं तो मर जाएं क्योंकि हर्याना में तो रूटी नहीं हमारे संख्या शहर के 47 पेपर लीग हुए पटवारी का पेपर लीग, चबड़ासी का पेपर लीग, एड्साइज इंस्पेक्टर का पेपर लीग, एड्रिक कल्चर इंस्पेक्टर का पेपर लीग, पिछले साधे नौसान में संतारिस पेपर लिख हुए हपिएस्टी का नया नाम है हेरा परी सर्विस कमिशन क्योंकि वो नौकरे नहीं देते वो हेरा पे लिखेंटर दे और पब्लिक सेज नौटर तो इसलिए ही संतारिस पेपर लिख होने के बाद एक आदमी को अस्तर सजा नहीं देते जैज जानी कॉंडरिस पांटी की प्रदेश की अधिरस्ती याद करिये पेटे इनों में हम सब ने अर्याना पब्लिक सर्विस कमिशन को गेरा क्योंकि करोड़ रुपिय की अटेशियां जो आपके बच्चों को रोजगार मिलना चाहिए था उनको बेच रहे हैं खट्र साथ की सर्कार SPSC के अंदर करोड़ रुपिय की अटेशिया पकड़ी थी राज आपके बुस्तव कट्र साथ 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 में एक आदमी को सज़ा मिली साथ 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 में एक आदमी जेल में गया साथ साथ में आपके बताया कौन सा हो सफेज पोश्ट है जो चंडिगड़ की गंदी के उपर बेटा है सचिवाले में और आमारी बेटियों और बच्चों की नौकरी खाला कटर सावल को मैं में जुमले घटे लगे जुमलों के सरदा देश के बढ़ते हैं तेश दिसंबर को इसी तेश दिसंबर जो पिछले साल की रही है हर्यान की विलान सवा में कहा बत्रकार साथी दोट करने कौन सा पुख्य मंत्री है जो 35 दिन में 29 लाद नौकरियां दे सकता शायद ये मनोव लाद घटर की पहले पुख्य मंत्री होने हो और अब क्या कहते हैं हम नौकरियां देना जाते हैं पर पेपर जो रजर्ट रोकने वाड़े गैन है वो अधालत चले जाते हैं घटर साथ समिदान दिवस पर आप समिदान की शपक की अवेलना कर रहे हैं मैं इसाथ अगात अम्हार के उपर काला साथ अंबेट कार पंड़े चुवाद लेड़ो सरदार वल्लत भाई उगटे राजिंदर प्रशाद जी ने ये समिदान इसलिए बढ़ाया था कि देश के लोगों को सरदार के खूद क्रिटों को उजागर करने का अधिबार बिलेगे अगर आप फेवापे ली करेंगे अगर पेपर लीग करेंगे अगर हमारे बच्चों का अगर आप अरक्षण चीनेंगे तो क्या आपर बच्चों को अधालत पर जाएंगे तो आपने ग्यांट बोले के सच्चा ये है एरा फेरी करें खटर सर्कार और हिल्दान लगाते हैं आजवी हर्याना के नौजवानों पर अगर किसी पर पढ़ी चलज़ी से और तफसीर से बताएंगी तो आमारी महिलाओं कर पढ़ी 400 रूपे का गैस सेलेटर था जब कंग्रेस पार्टी कराज था 2014 तक आज वही गैस सेलेटर आपको 1500 रूपे का मिलता साथ रूपे किलो की दाल थी आज वह देख सो और 200 रूपे की है 50 और साथ रूपिया खाने का पेल था आज वह देख सो और 200 रूपिया है गरीब आदमी गरीब राभी रवी दाशिया गरीब कामी की छोटा छोटा दुकांदा गरीब की साथ भुमी ही मज्दू कांद है अज उसके हाठों पर हमला बोदा जा रहा है आज देख की समीनां पर हमला बोदा जा रहा है आज गरीब रवी कास के और और बाभी की बच्चों का backiczon's का वजीफा चीना जा रहा है पहली से आगली कास सकता तो उबजीफा हुआ ही बत्टा है खटर सामने लाइबों में खड़ा कर लिया, बोले परिवार कहें चान पत्तर बढ़ाओ, एक आदमी घरता हरोज सबेरे दफ्तरों में बटकता, सरसा शेहर के हमारे भाई बेन जानते, प्रॉप्ति आईडी के नाम पर सरसा शेहर में, दबबावारी में, पूरे हरियाना में लूट कुई, तो हम सब जान रहे हैं, इसलिए बुदरबों साथियो, मैं केवल आपको ये काउंगा, ये कंदेश याक्रा और भारत बोड़ो याक्रा, व्रसत्ता परिवत्तन और विवस्ता परिवत्तन का एक बिगुल है, ये बिगुल है, ये एक हुंकार है, हारियाना देश के लोगों की, आपकी, हम लोग किसी पर्त की लडाई नहीं लड़े, कुमारी शेल्जर किसी यारंडिंग सिंस हो जेवारा, हमें कुछ नहीं चाहिए, ये बदु की लडाई नहीं, ये सत्ता के परिवत्तन की लडाई है, ये व्रसता के परिवत्तन की लडाई है, औ अमड़ा तश्यक और तेली दाना हट विरादरी की है ये लड़ाई अगुस आदमी की है जिस जो आज सरकार से उप्पीरित है जिसलिए केवल एक बात आपको कहें कर देवारी को विराद दूगा जाद जादिए जादिए मुर्खी उठाए और कह दीजिए पूरे देश को के हम तयार हैं एक बार मुर्खी उठाकर बताईए सारे साथी के आप तयार हैं सब्ता और रवस्ता परिवत्तन के लिए जिस मुंकार को शेयर जादी और आप हम सब लेकर आएं बहुत बहुत शूरिया सब को